तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं, आपके पास पुराने सिक्के या नोट हैं, आपको उसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बात करते हैं कौन सा पाँच रुपये का वो सिक्का है जो रेयर कैटेगरी में आता है, जो आपको कलेक्ट करना चाहिए। दोस्तों ये जो पाँच रुपये के सिक्के आप लोग देख रहे हैं, ये है नौ ग्राम वजन के कॉपर निकल के सिक्के। इस तरीके के डिजाइन के, इस तरीके के मेटल नौ ग्राम वजन के सिक्के उन्नीस सौ बानवे से 2004 तक बनाए गए थे। ये देख सकते हैं, ये है आखिरी सिक्का 2004 का। वीडियो भी बनाई है इस कॉइन पर, आप चैनल पर देख सकते हैं, ये वैल्यूबल कॉइन है। उसके बाद 2005 और 2006 में कोई भी सिक्के आरबीआई ने जारी नहीं किए। उसके बाद आया 2007 का ये क्रॉस कॉइन, ये देख सकते हैं आप। इस कॉइन को दोस्तों काफ़ी भारी विरोध का सामना करना पड़ा था जनता के। क्या रीज़न है और क्यों वैल्यूबल इतना है ये कॉइन, आप भी जानते होंगे, शायद आप में से भी काफ़ी कम लोगों के पास ये कॉइन अवेलेबल होगा क्योंकि ये रेयर कॉइन है। दोस्तों जैसे मैंने बताया 2005 और 2006 में कोई भी पाँच रुपये के सिक्के नहीं आए थे। उसके बाद ये स्टेनलेस स्टील का ये सिक्का आया 6 ग्राम वजन का, एक नए डिजाइन का सिक्का आरबीआई ने निकाला जनता के सामने। ये सिक्का आया, लेकिन इसको जनता के भारी विरोध का सामना करना पड़ा इस क्रॉस सिंबल की वजह से। कॉइन पर आप देखेंगे सिक्के की ओवर साइड ये अशोक का पिलर बना हुआ है और यहाँ पर वैल्यू और ईयर मेंशन है। कॉइन के रिवर्स साइड पर देखेंगे ये क्रॉस यूनिटी इन डाइवर्सिटी की थीम पर यह सिक्का बना हुआ है, लेकिन जनता के विरोध का सामना इसलिए करना पड़ा इस क्रॉस के लेकर। तो इस कॉइन्स की मिंटेज बीच में ही आरबीआई ने बंद करी, इसलिए आज की डेट में ये सिक्के काफ़ी कम अवेलेबल हैं क्योंकि इस सिक्के पर कंट्रोवर्सी हो गई थी इस क्रॉस सिंबल को लेकर। तो ये सिक्का आ जाता है एक रेयर कैटेगरी में। ये जो सिक्का आप देख रहे हैं इतनी अच्छी कंडीशन में नहीं है, ठीक ठाक कह सकते हैं आप इसको। तो 2007 में बनाया गया ये स्टेनलेस स्टील का सिक्का है और ये सिर्फ और सिर्फ कलकत्ता मिंट की तरफ से ढाला गया था। आज की डेट में ये सिक्का रेयर की कैटेगरी में आता है और अगर इस सिक्के की कीमत की बात करें तो दो हज़ार रुपये से लेकर सात हज़ार रुपये अभी चल रही है।
अब आप समझ सकते हैं हर सिक्के के पीछे कोई ना कोई रीज़न होता है, अगर वो रेयर है या स्केयर कैटेगरी का है। और अगर काफ़ी ज़्यादा रेयर है, एक्सट्रीमली रेयर में आता है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ इतिहास जुड़ा होता है। हर सिक्के के ऊपर कोई भी रेयर सिक्का है तो उसको रेयर वो इसलिए बनाते हैं, कुछ ना कुछ बातें जुड़ी होती है उस सिक्के को लेकर। ऐसे ही ये 2007 का सिक्का है तो ये सिक्का इतनी आसानी से नहीं मिलता है। जैसे मैंने बताया ये सिक्के आम चलन में आए थे, इनको जनता का विरोध का सामना करना पड़ा, इनकी मिंटेज रोक दी गई। आज की डेट में ये सिक्के बहुत कम अवेलेबल हैं। उसके बाद 2007-2008 में आपने देखे होंगे वो वेव्स वाले कॉइन स्टेनलेस स्टील के देखे होंगे आपने, 2007-8 में आए थे वो सिक्के जो आपको कलेक्ट करने चाहिए क्योंकि ये मार्केट में कम अवेलेबल हैं। आगे जाकर इन सिक्कों की वैल्यू और भी बढ़ेगी, तो ध्यान रखें आप। तो ये है वो क्रॉस कॉइन 2007 का, सिर्फ कलकत्ता मिंट्स की तरफ से ढाला गया था और किसी मिंट से ढलाई नहीं हुई थी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।